हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel L W D job में। Teaching and non teaching staff के लिए काफ़ी अच्छी vacancy आ गई है। ये vacancy बिल्कुल रेगुलर है, परमानेंट है। P G T, T G T, P R T, इसके अलावा L D C, U D C, computer teacher की vacancy है। तो अच्छे से जो है वीडियो देखिएगा, अंत तक देखिएगा, सारी चीज़ें समझिएगा यदि आप लोग यहाँ आवेदन करना चाहते हैं। और मेरा मानना है तो बिल्कुल परमानेंट या रेगुलर vacancy आती है तो आप लोग आवेदन जरूर करें। पे स्केल यहाँ सेवन सी पी सी के अकॉर्डिंग आप लोगों को दिया जाएगा। तो विज्ञापन तो कल ही जो है आ गया था अट्ठाईस नवंबर, और एप्लीकेशन फॉर्म भी जो है कल से स्टार्ट हो चुके हैं। पंद्रह दिसंबर last date रहेगी। सभी राज्य के कैंडिडेट जो है यहाँ आवेदन कर पाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं मेन वेबसाइट पर जाकर। सबसे पहले एप्लीकेशन फॉर्म भी आप लोगों को जो है मैं दिखाऊंगी और विज्ञापन भी जो है दिखाऊंगी, कैसे जो है आप लोग विज्ञापन देखेंगे, एज क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, सिलेक्शन कैसे होगा, सारी चीज़ें समझेंगे। तो जैसा कि सबसे पहले मैं आप लोगों को सब्जेक्ट दिखाती हूँ, अगर आपका सब्जेक्ट है तो ही आपके लिए यूजफुल रहेगा आगे का वीडियो। सबसे पहले आप देखें रेगुलर बेस पर है यानी परमानेंट है। पीआरटी रेगुलर बेस पर vacancy है, आठ vacancy है। उसके बाद जो है computer program cum operator regular vacancy है, लैब असिस्टेंट की vacancy है। अभी सारी चीज़ें समझेंगे, क्वालिफिकेशन क्या कही गई है। लैब असिस्टेंट फिजिक्स की vacancy, L D C admin regular vacancy, L D C account regular vacancy, accountant regular vacancy, trained graduate teacher librarian की है, T G T physical education teacher की, ये सब भी रेगुलर हैं। टी जी टी म्यूजिक की vacancy है, टी जी टी में साइंस फिजिक्स से vacancy है, टी जी टी साइंस में बायो की vacancy है, टी जी टी हिंदी और संस्कृत दोनों की vacancy है, टी जी टी में इंग्लिश की vacancy है। उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की अगर हम बात करें तो इंग्लिश की vacancy है, पी जी टी बायो की vacancy है। तो ये सभी जो हैं सभी रेगुलर बेस पर vacancy है। सभी के आगे आप देख रहे हैं कोई भी vacancy ऐसी नहीं है जो कि कॉन्ट्रैक्ट बेस पर हो, ये सब परमानेंट है। ठीक है। अब जो है क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगर पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो जैसा कि मैंने आपको बताया यहाँ सेवन सी पी सी के अकॉर्डिंग पे स्केल रहने वाली है, काफ़ी अच्छी सैलरी आप लोगों को मिलेगी। तो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए जो है आपके पास जो है एक तो होनी चाहिए मास्टर डिग्री, मास्टर डिग्री होनी चाहिए और बिल्कुल भी जो है फिफ्टी परसेंट से नीचे आपके मार्क्स नहीं होने चाहिए, फिफ्टी परसेंट जो है होने चाहिए, इसके इससे अधिक होने चाहिए। ठीक है, कोई भी ऐसे नहीं कि forty nine point nine percent भी है तो नहीं चलेगा, फिफ्टी परसेंट तो चाहिए ही, प्लस आपके पास जो है बीएड भी होना चाहिए। ठीक है, तो ये पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए रहेगा। उसके बाद जो है यहाँ पर ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए क्या चाहिए, तो आपके पास जो है या तो ग्रेजुएशन में आपके जिस सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई करेंगे, जैसे इंग्लिश है, हिंदी है, संस्कृत है, ठीक है, तो ग्रेजुएशन होनी चाहिए, या फिर आपके पास जो है पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए, आपके पास बीएड भी complete होना चाहिए, और आपके पास C TET, C TET paper two आपका होना चाहिए, तो ये आपका होना चाहिए, ठीक है। बिल्कुल यहाँ कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, अगर आपके पास है तो और भी अच्छी बात रहेगी, ठीक है। बाकी एक्सपीरियंस यहाँ पर नहीं मांगा गया है। तो ये सब। और टी जी टी म्यूजिक के लिए अगर हम बात करें तो डिग्री चाहिए आपकी म्यूजिक में, तो यहाँ पर डिजायरेबल में लिखा है सी टेट paper टू आपका क्वालिफाई होना चाहिए म्यूजिक के लिए, ठीक है, लेकिन कंपलसरी नहीं है। फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए आपके पास जो है डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए। जैसे ग्रेजुएशन अगर आपने की है तो डिप्लोमा चलेगा फिजिकल ट्रेनिंग, और वीपीएड अगर आपके पास है तो हायर सेकेंडरी के साथ में। टी जी टी लाइब्रेरियन के लिए जो है यहाँ पर ग्रेजुएशन पचास प्रतिशत अंकों के साथ में या पोस्ट ग्रेजुएशन, ठीक है। और उसके बाद जो है आपके पास बैचलर डिग्री या फिर मास्टर डिग्री लाइब्रेरी साइंस में होनी चाहिए। एल डी सी अकाउंट के लिए जो है आप देख सकते हैं एक जो है vacancy है पचास प्रतिशत अंकों के साथ ट्वेल्थ कॉमर्स स्ट्रीम से होनी चाहिए, चालीस वर्ड पर मिनट जो है आपकी टाइपिंग स्पीड कम से कम हो और अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर की नॉलेज हो। दूसरी जो है एल डी सी में यहाँ पर आप देख सकते हैं दो vacancy है जिसमें आपकी ट्वेल्थ फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ में टाइपिंग चालीस वर्ड पर मिनट और यहाँ एम एस ऑफिस का आपकी नॉलेज मांगी जाएगी। लैब असिस्टेंट फिजिक्स के लिए आप देख सकते हैं बी एस सी सेकंड डिवीजन या इससे अधिक है और भी अच्छी बात है, यानी पचास प्रतिशत मार्क्स के साथ में फिजिक्स, सिर्फ इतना ही मांगा गया है, ठीक है। अगर आप लैब असिस्टेंट के लिए फॉर्म फिल करें हैं तो यहाँ पर केवल बी एस सी मांगा गया है, ठीक है, चाहे फर्स्ट डिवीजन चाहे सेकेंड डिवीजन। उसके बाद लैब असिस्टेंट केमिस्ट्री के लिए भी जो है केमिस्ट्री में होना चाहिए बी एस सी आपकी फर्स्ट डिवीजन या सेकंड डिवीजन केमिस्ट्री के साथ में। कंप्यूटर प्रोग्राम कम ऑपरेटर के लिए यहाँ पर ग्रेजुएशन पचास प्रतिशत मार्क्स के साथ में और पी जी डिप्लोमा आपका कंप्यूटर में होना चाहिए या बी सी ए या एम सी ए या इसके समकक्ष अगर आपके पास कोई भी क्वालिफिकेशन है। नेक्स्ट जो है पी आर टी के लिए जो है ट्वेल्थ अगर आपके पास है पचास प्रतिशत अंकों के साथ में और दो साल का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए अगर आपने बी एड किया है और ग्रेजुएशन के साथ में पचास प्रतिशत मार्क्स आपके मांगे जा रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हैं कि पी आर टी के लिए प्राइमरी टीचर के लिए सी टेट या आपके राज्य का स्टेट टेट, किसी भी राज्य से आप बिलोंग करते हैं आप पी आर टी में जो है फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है, अगर आपका स्टेट टेट भी जो है क्वालिफाई है। बाकी जो है सी टेट paper टू जो है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए कंपलसरी है। तो vacancy जो है कहाँ की है, तो एयरफोर्स स्कूल की है। यहाँ पर आप देख सकते हैं रेगुलर बेस पर ये vacancy निकाली गई है teaching and non teaching staff के लिए at three Delhi based air force school for the academic session two thousand twenty four twenty five. Application form मैंने बता दिया अट्ठाईस नवंबर कल से स्टार्ट हो गए हैं, पंद्रह दिसंबर last date रहने वाली है। और वेन्यू यानी जगह कहाँ रहेगी जहाँ फॉर्म फिल करके जो है जमा करवाएंगे, air force Bal Bharati school, Lodhi road, new Delhi, ये पिन कोड है। तो या तो आप अगर आसपास रहते हैं तो वहाँ बाय हैंड भी दे सकते हैं और अगर आप दूर रहते हैं तो बाय पोस्ट भी कर सकते हैं, सिंपल पोस्ट बिल्कुल ना करें।
तीन सौ रुपये जो है आप लोगों को यहाँ पे करना होगा एप्लीकेशन फॉर्म के लिए। यहाँ आप देखिए, यहाँ लिखा हुआ है डिमांड ड्राफ्ट जो है आप लोगों को तीन सौ रुपये का बनवाना होगा। ये मेन वेबसाइट जहाँ से आप एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करेंगे, ये इस तरीके का जो है एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ मिलेगा वो मैं आपको बताऊंगी। ये एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करेंगे, उसकी तीन जो है साइट दी हुई है। ये देखिए यहाँ पर ये वेबसाइट दी हुई है तीन, तो आप किसी पर भी जाकर जो है एप्लीकेशन फॉर्म और नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, और लिंक मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगी। अब यहाँ पर जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट बात जो कि ध्यान में रखनी है, यहाँ पर अगर आप फॉर्म फिल करते हैं बहुत अच्छे तरीके से भरना है, जो भी क्वालिफिकेशन मांगी गई है उसे आप पूरा करते हैं तभी आप लोगों को रिटन test के लिए जो है बुलाया जाएगा। सबसे पहले लिस्ट जो है वेबसाइट पर आ जाएगी, जिसका लिंक मैं आप लोगों को शेयर करूंगी ताकि आप लोग उनतीस दिसंबर फ्राइडे के दिन जो है उसे देख सकें कि आपका लिस्ट में नाम है या नहीं है। उसके बाद जो है रिटन test आप लोगों का होगा और बीस जनवरी दो हज़ार चौबीस सैटरडे के दिन और इक्कीस जनवरी, ये दो दिन हैं। ठीक है, आप लोगों को उस लिस्ट में पता लग जाएगा कि आपका जो है बीस जनवरी को है या इक्कीस जनवरी को paper है। तो पी जी टी सभी सब्जेक्ट का जो साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह बजे तक होगा, पी आर टी ऑल subject में भी जो है इसी समय होगा, टी जी टी ऑल subject में बारह से लेकर दो बजे तक रहेगा और नॉन टीचिंग पोस्ट जो है बारह से लेकर दो दो बजे तक रहेगा। ठीक है, और यहाँ पर जो है रिटन test भी कहाँ होगा, तो ये स्कूल का एड्रेस ही है, air force Bal Bharati school, Lodhi road, New Delhi, और ये पिन कोड है। ठीक है, तो I hope सारी चीज़ें जो है आप लोगों को समझ में आई होगी। ठीक है, और भी चीज़ें जो है वो देख लेते हैं लास्ट में अगर कुछ भी बाकी है तो। एज एज देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए pay scale for the regular post is as per seven C P C. Age limit जो है यहाँ पर पी जी टी के लिए कहा गया है रेगुलर पोस्ट के लिए थर्टी सिक्स ईयर है। बाकी एज रिलैक्सेशन जो है दिया जा रहा है वो भी नीचे लिखा हुआ है। टी जी टी जो है बत्तीस साल है, पी आर टी सभी सब्जेक्ट के लिए तीस साल है, कंप्यूटर प्रोग्रामर कम ऑपरेटर की तीस साल है, लैब असिस्टेंट की सत्ताईस साल है, एल डी सी की सत्ताईस साल है। ठीक है, उसके बाद देखें जो भी कैंडिडेट रिटन एग्जाम में जो है पास हो जाएंगे तो ये भी जो है इन्होंने मेंशन कर दिया है कि in subject wise date and time of interview ये क्या रहेगा, तो ये भी मेन वेबसाइट पर आ जाएगा छह फरवरी दो हज़ार चौबीस ट्यूसडे को। ठीक है, only those candidate who clear the written test, जो भी रिटन test को क्लियर कर लेंगे तो उन्हीं को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। तो सारी चीज़ें मेंशन है। अब यहाँ पर जो है ऑल इंडिया कैंडिडेट बिल्कुल यहाँ एलिजिबल रहने वाले हैं, फॉर्म फिल कर सकते हैं। आप लोगों को क्या करना है, एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के लिए, विज्ञापन देखने के लिए मेन वेबसाइट पर चले आना है, air force golden jubilee institute. ठीक है, और यहाँ पर आप लोगों को राइट साइड में रिक्रूटमेंट दिखाई दे रहा है, इसे आप लोग क्लिक करेंगे, यहाँ पर दिखेगा application form for teaching and non teaching staff session two thousand twenty four twenty five, इस पर जो है क्लिक करेंगे और एप्लीकेशन फॉर्म ये आ जाएगा।
Next recruitment of teaching non teaching staff regular session two thousand twenty four twenty five, click here. यहाँ पर आप लोगों को दिखेगा विज्ञापन। ठीक है, तो इसे आप जो है दोबारा से पढ़ लेंगे और टाइम रहते ही जो है आप लोग फॉर्म फिल कर दें। ज़्यादा फीस नहीं है, केवल थ्री हंड्रेड रुपीज़ ही है हर पोस्ट के लिए। ठीक है, आपको जो है डिमांड ड्राफ्ट तैयार कराना होगा। last date जो है वो रहेगी पंद्रह दिसंबर, ये ध्यान रखिएगा जो भी यहाँ पर फॉर्म फिल करना चाहते हैं। तो ऐसे ही जो है vacancy के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को प्रेस करें। बहुत ही जो है मेहनत लगती है किसी भी vacancy के लिए, क्योंकि जितनी भी जो है चाहे गवर्नमेंट vacancy हो, प्राइवेट हो, कॉन्ट्रैक्ट बेस पर जो vacancy आती है मोस्टली टीचिंग से जुड़ी आप लोगों को इस चैनल पर बिल्कुल पता लगती है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.